तो वहीं जनपद उधम सिंह नगर के रुद्रपुर में सिविल लाइन स्थित डॉक्टर कॉलोनी में एक अस्पताल में प्रसव के दौरान नवजात शिशु की मौत होने का मामला सामने आया। दरअसल इस मामले में इंदिरा बंगाली कॉलोनी निवासी राहुल ने बताया कि उसकी पत्नी तान्या को प्रसव पीड़ा होने पर सिविल लाइन स्थित एक निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, जहां प्रसव के दौरान चिकित्सक ने बताया कि जच्चा बच्चा ठीक है। वहीं करीब आधे घंटे बाद दोबारा चिकित्सक ने बताया कि बच्चे के पेट में कचरा और पानी चला गया है, जिससे उसकी मृत्यु हो गई। इस बात का पता चलते ही परिजन भड़क उठे और चिकित्सक पर लापरवाही का आरोप लगाया। परिजन का आरोप था कि आधा घंटा पहले बच्चा ठीक होने की बात कह रहे थे, ऐसे में अचानक बच्चे की मृत्यु कैसे हो गई। वहीं इस मामले की सूचना मिलते ही पुलिस भी मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। इसके तहत ही एस पी सिटी मनोज कटियाल ने बताया कि परिजन की तरफ से अभी कोई तहरीर नहीं आई है, जैसे ही तहरीर आती है उसके आधार पर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। रुद्रपुर से मुकेश मंडल की रिपोर्ट।
ये रुद्रपुर थाना क्षेत्र में ही सुबह पुलिस को सूचना प्राप्त हुई थी कि एक निजी अस्पताल में जो है एक नवजात की मृत्यु हुई है और उसके संबंध में पंचायतनामा पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा रही है और जो भी फैक्ट्स आते हैं सामने उसके हिसाब से और जो परिजनों के बयान हैं वो भी दर्ज किए जाएंगे, उसके हिसाब से जो भी फैक्ट्स आते हैं सामने उसके अनुरूप अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।